हेलो दोस्तों यह compact service station CSS बोलते हैं इसे आपको लेए चलते हैं हम इस CSS के पास जहां पर आपको देखने को में लगा यह है आपका T7-8 इसमें आपको 4 400 एम्पेर के शोटी छोटे और स्विच हैं आना दुस्तरे साइड ले चलते हैं आपको जिसमें आपको । ह हिं ओ गया बीच का professionals जिसमें कि आपको disag Samar uh घुप आर दूसे साईड में कि है스 यह यारा वर्वेसजर माशि का जार मत आते हैं जो कि आपको यहां पर एक तो कि अभी यह देखें इसमें लाइट बिलिंग नहीं कर रही है मतला इसमें सप्लाई नहीं आ रही है अभी लाइट जब यहां पर सप्लाई आ जाएगी तो यह लाइट बिलिंग करना स्टार्ट हो जागा यहां पर हम यह देखते हैं इस चीज को कि ब्रेक हय या नहीं है जैसे यहां पर देखते हैं यार्थ के लि heir दिया हुआ है और यह supply का यहां से है जो कि देखें यहां से है हमारा आररे सफेटेशन से सप्लाई आई है तो ए ensuite इनकमिंग हो गई है यहां अगर big है अगर ब्रेक है मतलब जिसी इस तरह अगर ब्रेक किया हुआ है तिम तो तो सब्लाइ आगे नहीं जाएगे यहां पर है आको को है जानि कि सप्लाइं इसको बर्स बार को देनी पर है कि पिर यहां से बचłbym सब्डिंग कट्परं सारी भी सिरी जो की यहां से एक और सप्लाई आगे गई है यह अभी देखिए इसी तरह का जो बता रहे थे यहां पर की यहां पर बता रहे थे आपको कि यह जुड़ा हुआ है मतलब सप्लाई यहां से यहां तक पास कर सकता है वही यहां पर हम देखते हैं तो यहां पर हमारा ब् स्ट्रीप करने का मतलब कि यहां से आपका यहां से बस बार में सप्लाई जाएगी लेकिन यहां से नीचे जो आगे जब सप्लाई जा रही है यहां पर सप्लाई नहीं जाएगी क्योंकि यहां पर ब्रेक किया हुआ है इस वज़े से सप्लाई नहीं जाएगी तो हमें इसको करना पड़ेगा जो कि अन करने के बाद यहां पर आपके लाइट बिलिंक करना शार्ट कर देगा अभी ब्रेक है अभी पीछे से सप्लाइ नहीं है यह थोड़ी दिर में आएगी तो आपको हम इस चीच को बताएंगे दूसरा चीच यहां पर बासवार के थ्रू ही एक स्विच में यहां पर ट्रस्फॉर्मर को दिया गया है जो की इसके एल्टी सैड में जाएगी ट्रस्फॉर्मर से होते हुए पहले सप्लाइ यहां से भी देखिया आपको कि यहां से भी देखिया अब बिलिंग कर रहा है यह ति त्रांसफ्परमर को कई है उसके लटी सैड गई है अभी फोड़ी दर में दिखाएंगे आपको कि यह जब सप्लाई आती है तो झाल झाल